हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। दोस्तों, इस डिवाइस के बारे में तो आपको ज़रूर पता होगा, क्योंकि आजकल ऑनलाइन रील्स में, वीडियोस में इसकी बहुत ज़्यादा प्रमोशन की जा रही है और बताया जाता है कि ये डिवाइस पावर सेविंग डिवाइस है, यानी कि बिजली बचाने का काम करता है, जिसका सीधा मतलब ये है कि इसको अपने घर में लगाओ और बिजली का बिल बचाओ। तो चलिए इसकी आज हम इस वीडियो में टेस्टिंग करने वाले हैं कि ये जो डिवाइस है ये कितना कारगर है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि मैं इस डिवाइस को चेक करूं। तो मेरे पास आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ उपकरण रखे हुए हैं, मैंने मिले जुले हैं। ये है एक ट्यूबलाइट है जो कि एल ई डी वाली है, ये एक मोटर है और यहाँ पर आपको पुराने टाइप का भी बल्ब मिलेगा जो फिलामेंट वाला होता है। एक एल ई डी बल्ब भी हमने यहाँ पर रखा हुआ है और एक हमारे पास ये इलेक्ट्रिक केटल है जो इमर्शन रॉड या फिर गीज़र में रॉड होती है, वो ही हीटिंग एलिमेंट इसके अंदर यूज़ होता है। और सबसे मेन बात कि हम इस डिवाइस को चेक करेंगे या टेस्ट करेंगे ए सी के साथ भी, क्योंकि आप सब जानते हो हमारे घरों में सबसे ज़्यादा बिजली खाने वाले दो ही उपकरण होते हैं, एक होता है गीज़र और दूसरा होता है ए सी। तो गीज़र के लिए तो हमने ये ले लिया है, जो काम इस पे ये करेगा वही गीज़र पे करेगा, क्योंकि सेम लोड होता है, दोनों में हीटिंग एलिमेंट होता है। लेकिन ए सी के लिए हम, यानी कि एयर कंडीशनर के लिए हम अलग से इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो आप वीडियो में बने रहिए, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसमें आपको खुद ही पता लग जाएगा कि ये कितने काम की चीज़ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्टिंग। दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने इसको बोर्ड में लगा दिया है और ये बिल्कुल बीच में लगाया है मैंने। इसी बोर्ड से जो सप्लाई है ये यहाँ पे इस बोर्ड में आएगी। जो भी मैं चलाऊंगा वो इस बोर्ड से चलाने वाला हूँ, यानी कि इस बोर्ड और ये जो सप्लाई मेन यहाँ पर आ रही है इसके बीच में इसको लगा दिया है, ठीक है, ताकि ये जो काम करता है प्रॉपरली करे। हालांकि इसको बेचने वाले कहते हैं कि इसको आप कहीं भी घर में लगा दीजिए, ये अपना काम करता है, बट फिर भी मैंने इसको बीच में लगाया है दोनों के। तो अब जो है यहाँ पर सप्लाई आ रही है और इसका अलग से बटन है हमारे पास। जब मैं इसको ऑन करूँगा तो यहाँ पर लाइट्स जलेंगी, आप देखिएगा। तो ये देखिए, तो पहले हम इसके बिना टेस्टिंग करेंगे और इसके बाद इसको ऑन करके देखेंगे कि रीडिंग्स में क्या फ़र्क आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको टेस्ट करने वाले हैं। ये है मेरे पास एक इलेक्ट्रिक केटल जो कि पंद्रह सौ वॉट की है। इसमें हम इसको ऑन करते हैं तो आप देखेंगे जैसे ही मैं इसको ऑन कर रहा हूँ तो यहाँ पर लाइट जल गई है, यानी कि ये ऑन हो चुकी है। और लोड यहाँ पर मैं दिखाना चाहूँगा आपको पंद्रह सौ के आसपास चल रहा है, क्योंकि सप्लाई जो है वो दो सौ चालीस से ऊपर आ रही है, तो इसलिए पंद्रह सौ से थोड़ा ऊपर लोड चल रहा है यहाँ पर। बट एनीवेज पंद्रह सौ चार पाँच छः इस तरह से कांस्टेंट लोड यहाँ पर चल रहा है। और अम्पेयर आप देखिए सिक्स पॉइंट टू वन है और पावर फैक्टर जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लू कलर में वन का पावर फैक्टर है। तो आप सुन भी सकते हैं पानी गर्म होने की अब आवाज़ भी आ रही है। सो बेसिकली अब बात यह है कि जब हम इसको ऑन करेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा, ये हमने देखना है। तो कैमरामैन से कहूँगा यहाँ पर आप फोकस करें कि इसकी लाइट्स भी दिखें और ये मीटर भी दिखता रहे। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं। आप गौर कीजिएगा, पंद्रह सौ चार का लोड है, six point two one ampere है और एक का पावर फैक्टर है। तो हमने इसको जैसे ही ऑन किया तो आप देखिए ये ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर आप एक बार फोकस लीजिए और इसको भी दिखा रहा हूँ मैं, ये चल रहा है अभी भी। तो आप देख सकते हैं पंद्रह सौ तीन, पंद्रह सौ दो लोड बिल्कुल वहीं पे है। अम्पेयर सिक्स पॉइंट टू वन थे जो टू टू हो गए हैं और पावर फैक्टर वन का था वो वन पे ही है। तो यानी कि इसके ऊपर तो इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। ये जितना लोड पहले ले रहा था इसको चलाने के बाद भी ले रहा है। तो आप देख सकते हैं पंद्रह सौ के आसपास ही लोड चल रहा है। मैं इसको एक बार बंद कर देता हूँ तो भी जो लोड है वो कांस्टेंट चल रहा है। अब हम करते हैं इन बल्ब्स की टेस्टिंग, क्योंकि हम सबके घर में ये बल्ब लगे हुए मिलेंगे या फिर पहले ये चलते थे, कुछ लोग ये भी अभी भी यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको ही लगाता हूँ। तो ये फिलामेंट वाला बल्ब है, टेस्टिंग के लिए मैंने बड़ी मुश्किल से अरेंज किया है। तो चलिए इसको पहले ऑन करते हैं। तो आप देख सकते हैं बल्ब जो है वो चल गया है और जो लोड है वो पैंसठ वाट का ये ले रहा है। सौ वाट का बल्ब नहीं है ये, पैंसठ वाट का बल्ब है। और यहाँ पे भी पावर फैक्टर आप देख रहे हो बिल्कुल वन पे है और ampere zero point two seven आप देख रहे हो। तो चलिए अब इस डिवाइस को यहाँ से हम ऑन करते हैं। अभी ये डिवाइस बंद है तो इसको यहाँ से ऑन करते हैं तो आप देख सकते हो लाइट यहाँ पर चल गई है। अब आइए यहाँ पर, तो अब आप देख सकते हैं दो या डेढ़ वाट का फ़र्क पड़ा है। जो पैंसठ वाट ले रहा था ये, वो अब तिरसठ वाट ले रहा है, यानी सिक्सटी थ्री what ले रहा है। तो इसको मान लो दो वाट यहाँ पर लोड यहाँ पर कम हुआ है इस डिवाइस की वजह से। मैं इसको बंद करके दिखाता हूँ दोबारा से। ये डिवाइस अब बंद हो गया तो लोड दोबारा से पैंसठ के आसपास आ गया है। तो चलिए अब ये वाला बल्ब लगाते हैं इसमें और इसको चलाते हैं। तो ये एल ई डी बल्ब है जो हम सबके घर में ज़्यादातर आजकल यूज़ होता है। तो आप देख सकते हो ये नौ वाट का बल्ब है जिसकी वाटेज यहाँ पर एट पॉइंट फाइव के आसपास आ रही है। और ये बल्ब अभी zero point zero three ampere पे चल रहा है और ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स का पावर फैक्टर है। अभी ये जो डिवाइस है ये बंद है। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं। तो जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे तो आप देखिएगा कि जो अम्पेयर है वो बढ़ गए, पावर फैक्टर बहुत ज़्यादा कम हो गया, लेकिन वाटेज भी बहुत ज़्यादा कम यहाँ पर हुई है। जो ये फाइव पॉइंट सिक्स पे सॉरी एट पॉइंट सिक्स पे चल रहा था, अब ये फाइव पॉइंट सिक्स या सेवन पे आ गया, यानी कि तीन वाट यहाँ पर इसने कम कर दिए हैं अगर हम ये एल ई डी बल्ब जला रहे हैं तो। ये अब मैं दोबारा से दिखा देता हूँ। जैसे ही मैं इसको बंद करूँगा तो ये दोबारा से साढ़े आठ पे आ गया इसका लोड, और पावर फैक्टर और सारी चीज़ें भी आपके सामने हैं।
और जैसे ही मैं इसको चला रहा हूँ तो आप देखेंगे लोड जो है वो कम हो रहा है। तीन वॉट लगभग इसने कम किए हैं नौ वॉट में से। तो इसके बाद ट्यूबलाइट की वायर मैंने यहाँ पे लगा दी है, तो चलिए इसको भी चला लेते हैं। तो आप देख सकते हो ट्यूबलाइट चल गई है और ये भी ऑलमोस्ट नौ what की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसका लोड चल रहा है ऑलमोस्ट नाइन what के आसपास ही चल रहा है। और ये है इसके ampere zero point zero four और ये है इसका पावर फैक्टर, ठीक है। और अब इसको हम ऑन करते हैं तो नौ नाइन what के आसपास लोड है इसका। तो चलिए मैं इसको चला रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने इस डिवाइस को ऑन करा यहाँ से, तो लोड जो है वो सिक्स what पे आ गया, यानी तीन वॉट का फिर से यहाँ पर ड्रॉप हुआ है लोड में या फिर वॉटेज में। आप देख सकते हो ये ट्यूबलाइट अभी भी चल रही है और हो सकता है वीडियो में आपको ना पता लग रहा हो, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसकी लाइट में कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, वॉटेज में ज़रूर पड़ा है। और यहाँ पर भी वही हुआ है कि अम्पेयर आप देखो थोड़े ऊपर हो गए हैं, लेकिन पावर फैक्टर बहुत ज़्यादा नीचे चला गया। जैसे ही मैं अब इसको बंद करूँगा, आप देखिएगा बंद करते ही लोड दोबारा से नाइन what पे आ गया और अम्पेयर वगैरह सब वापस आ गए यहाँ पर। तो इसका जो है आप देख सकते हो ये बिल्कुल लाइव मैं आपको दिखा रहा हूँ इसकी टेस्टिंग करके। तो इस तरह से ये लोड को कम करता है। तो ये तो हो गई बात ट्यूबलाइट्स की या फिर बल्ब्स की और इमर्शन हीटर की। अब हम इस मोटर को यहाँ पर चलाएंगे। मोटर चलने के लिए रेडी है, तार मैंने यहाँ पर लगा दी है इसकी। तो चलिए पहले इसको ऑन ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसका एक बटन होता है, मैं ऑन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं आवाज़ भी आ गई आपको कि मोटर चल चुकी है और लोड जो ले रही है ये दो सौ सत्तर के आसपास लोड ले रही है। अम्पेयर भी आप देख सकते हो टू पॉइंट ज़ीरो एट ले रही है, पावर फैक्टर है ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री का, ठीक है। तो जो लोड है आप देख सकते हो दो सौ सत्तर के आसपास इसका कांस्टेंट चल रहा है जो भी है। तो चलिए अब हम इसको ऑन करते हैं इस डिवाइस को। तो इसको यहाँ से जैसे ही मैंने ऑन करा तो आप देखेंगे कि लोड दो सौ सत्तर पे ही है, ठीक है, दो सौ सत्तर या फिर दो सौ उनसठ, बस इतना ही फ़र्क पड़ा है, या इसको आप कह सकते हो कि फ़र्क कोई पड़ा ही नहीं है। लेकिन अंपेयर या उस पर क्या फ़र्क पड़ा है वो मैं आपको दोबारा इसको एक बार बंद करते हैं, हम देखते हैं। तो आप देखोगे अंपेयर जो थे वो टू पॉइंट ज़ीरो टू ले रही थी ये, और power factor zero point five four का है जब ये डिवाइस बंद है। जैसे ही मैं इस डिवाइस को ऑन कर रहा हूँ तो अंपेयर जो है वो कम हो जाते हैं और पावर फैक्टर पे भी थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है। और ज़्यादातर वीडियोस आपने देखी होंगी जिसमें वो अंपेयर ही कम करके दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो अंपेयर बेशक यहाँ पर कम हो गए हैं, लेकिन लोड कम नहीं हुआ है, उतना ही लोड चल रहा है जितना पहले चल रहा था। और मोटर के केस में ऐसा आपने देखा है, जबकि मैं ट्यूबलाइट वगैरह जब मैंने चेक करी थी तब आपने देखा था कि बिल्कुल पावर फैक्टर और वो भी कम हुआ, लेकिन साथ में लोड भी कम हुआ। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे कि लोड पहले दो सौ इकहत्तर के आसपास था, अब दो तीन वॉट बढ़ ही गया है। तो एक बार इसको बंद दोबारा से करके देख लेता हूं मैं।
तो आप देख सकते हैं बंद पे भी उतना ही है लोड, दो सौ छिहत्तर, दो सौ पचहत्तर के आसपास, और चला दिया है तो भी उतना ही है, कोई भी यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ा है लोड में। तो अगर आप कोई मोटर वगैरह यूज़ कर रहे हैं, पानी की मोटर है या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जिसमें मोटर का यूज़ होता है, तो वहाँ पर तो मुझे नहीं लगता कि ये डिवाइस कुछ कर पा रहा है। तो फाइनली वो पल आ गया है जिसका आप सबको इंतज़ार है। हम इस डिवाइस की टेस्टिंग करेंगे एसी के साथ। एसी हमारा चल रहा है और आप देख सकते हैं रिमोट पर हाइपर मोड मैंने ऑन किया हुआ है, यानी कि विराट मोड इसका ऑन किया हुआ है। एसी पर आप देख सकते हैं एच सी लिखा आ रहा है, क्योंकि विराट मोड के ऊपर ही एसी सबसे ज़्यादा बिजली खाता है। और आप देख सकते हैं मीटर के ऊपर, ये लो रिमोट मैं यहीं रख देता हूँ, रिमोट से कोई चेंजेस नहीं होगा। आप देख सकते हैं मीटर के ऊपर अभी उन्नीस सौ साठ के आसपास वोल्टेज चल रही है, यानी कि जितना लोड ये एसी ले सकता है इस टाइम ले रहा है। और फुल लोड के ऊपर ही हम इसकी टेस्टिंग करेंगे इस power saver device के साथ। तो आप देख सकते हैं अभी उन्नीस सौ पचास चालीस के आसपास लोड है, आठ पॉइंट ज़ीरो नौ, आठ पॉइंट एक के आसपास एम्पेयर चल रहे हैं और जो पावर फैक्टर है वो ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन का है। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं और देखते हैं क्या फ़र्क पड़ता है लोड के ऊपर। आप देख सकते हैं अभी ये डिवाइस बंद है और अब मैं इसको चलाने लगा हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, जो अम्पेयर आठ पॉइंट ज़ीरो आठ या फिर आठ पॉइंट वन पे थे वो आठ पॉइंट टू नाइन हो गए हैं या फिर आठ पॉइंट थ्री तक चले गए हैं। और power factor zero point nine nine वो सेम ही है जो पहले था। और लोड आप देखो उन्नीस सौ सत्तर के आसपास पहुंच रहा है लोड, जो कि उन्नीस सौ पचास और सत्तर के बीच में फ्लक्चुएट कर रहा है। अब मैं अगर इसको बंद करता हूं एक बार, तब आप देखिएगा कि जो लोड है वो बिल्कुल वहीं पे ही चल रहा है, कोई उसमें कमी या ज़्यादा नहीं आ रहा है, क्योंकि ये एक इन्वर्टर एसी है तो लोड इसका इसी तरह से चलता है। तो उम्मीद है आपने इसकी पूरी टेस्टिंग जो है हमने की, आपने देख ली है और आप समझ पाए होंगे कि ये किस तरह से काम करता है। मेरी राय की बात करें तो मैंने इसको हैवी लोड के ऊपर भी ट्राई किया है, एसी पे भी चलाया और कम लोड के ऊपर भी चलाया है जो नौ वाट के आसपास था, और लगभग दो ढाई सौ वाट की भी मोटर चलाई। तो यानी कि लगभग सभी तरह के लोड मैंने इस पे ट्राई किए हैं, जिसमें मैंने ये पाया और आपने भी टेस्टिंग में देखा कि जब हम इसको लो what मतलब कम वाट वाले उपकरण इस पे चला रहे हैं तो ये वाटेज ज़रूर कम कर रहा है, दो तीन वाट उसके। लेकिन जब हम हैवी कोई उपकरण इसके ऊपर चला रहे हैं, या फिर मान लो ये ढाई सौ वाट का था, ये जो थी ये पंद्रह सौ वाट और एसी लगभग दो हज़ार वाट पे चल रहा था वो उन्नीस सौ वाट पे, तब मुझे नहीं लगता कि ये कुछ कर पाया। और यहाँ पर ये बात मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये जितने भी उपकरण होते हैं छोटे, पंखा हो गया, ट्यूबलाइट वगैरह हो गई, इनसे हमारा बिल हज़ारों में नहीं आता। हमारा बिल हज़ारों में तब जाता है जब हम हैवी उपकरण ज़्यादा समय के लिए चलाते हैं, गीज़र चलाते हैं या ऐसे हैवी या एसी हो गया, तो उन चीज़ों से ही हमारा बिल ऊपर जाता है, लेकिन उन चीज़ों के ऊपर ये कुछ काम नहीं कर रहा। तो हमें शायद इन जैसे प्रोडक्ट्स के ऊपर पैसे नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि जो प्रोडक्ट बिल बढ़ाते हैं उन पे तो ये काम ही नहीं कर रहा। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइएगा, और अगर आप ऐसा कोई प्रोडक्ट यूज़ करते हैं आपका क्या एक्सपीरियंस है मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे पास काफ़ी कमेंट आए थे तो मैंने इसको ऑर्डर किया, टेस्ट किया। होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इतना कुछ करते हैं आप लोगों के लिए, एक लाइक तो कर दीजिए। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you दोस्तों।